बाणी गुरू गुरू है बाणी विच बाणी अमुरत सारे गुरु बाणी कह सेवक जनमाने परताख गुरू निशतारे चवर्शतर तखदे मालक साहब सरी गुरू गुरंत सहवजी दी पुईतर हजूरी विच सुभायमान गुरू सरूप गुरू प्यारी खालसा साथ संगत जी फते परवान करो वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते तंतन स्री हर क्रिशन सहिब सचे पात्षाजी अठवे पात्षादे पुईतर अस्थान गुर्दवरा शरी बंगला सहे विखे आप सर्बात संगतां खाजरीन हो तंतन स्री गुरू गुरंत सहिब सचे पात्षाजीदा पुईतर फुर्मान सिंग सहिब ग्यानी रंजीज सिंग हुना पासूं आप संगतां ने सर्बन कीता है शरी गुरू गुरंत सहिब सचे पात्षाजीदी शतर शाया हेट जो महा राज गुरू गोबन सिंग जीदी बाणी दी विचार आप संगतां दे सनमुक्षरू कीती है आउस दी विचार नल जुड़के समेनू जीवनू सफला करिगे बाणी दा फुर्मान गुरू बाणी वर्ती जग अंतर इस बाणी ते हर नाम पाये दा जड़ी गुरू की बाणी है जगत दे अंदर जिसनू अकालपुर्ख पात्षा ने गुरू नानक सहब राई और दसो गुरू सहबाना दे सुरूप तार करके पर्गट करना कीता पगता सादुआ साथ पुर्शा राही पर्गट कीता ये बाणी पर्मात्मा दे बोलने ये दे नाल प्रभु पर्मिश्वर्दी प्राप्ती हुंदी है गुरू गोवन सिंग सहिव सचे पात्षा अपनी बाणी दे विच फुर्मान कर देने पर्मं पुरानं पुवित्रं परें अनादं अनीलं असंबं अजें ऐसे अलफाज सिख दे नित नेम वे चौंदी जाब सहिव दी बाणी विच वी पात्षा ने बेंत वरते ने अकाल पुर्ख दी उस्तती विच गुरू गोवन सिंग पात्षा कहीं देने पर्मंग पाव है परदान जो सारे यांदा मालक है तुम परमातमा सारे यां तों परदान है, महान है, पुरान तों पाव है आद काल तों इमुड कदीमी तुम सारे यांदा मालक है यह नहीं भी मालक कोई बदल जानदा है, प्राचीन है तुम पुवित्रं पावो शुद सुरूप है कितना का पुवित्र है केंदे प्रेयं परे तों परे उदारण नहीं दिती जा सकती इतना वो पाक है वो विकारां तो पार है सोगे उदी वडियाई विच केंदे ने अनादं अनीलं असंभं अजेयं पुदा आद काल की है कोई ना जान सकेया है महाराज केंदे ना जान सकेगा अनीलं तों पाव ना किसे गिनती मिनती विच अउंदा है ना किसे तोल दे विच अउंदा है और विकाराँ दे रांगतों रहता है विकाराँ दी कालकतों रहता है हो अजेयं जेडा असंबम लवज है ना असंबम असंबम है उसता अन्त पालैना इस नाट पॉसिबल भी कोई दुनिया ते उस परमातमा दा अन्त पासके ना मुंकिन है उदा अन्त पासके जाँ उदा आद अन्त कोई जान सके सो महाराज ने एक लब्ज वरते आगे अजेयं उसनों जितने वाली कोई दूसरी हस्ती कोई शरी को दे बराबर ते पैदा नहीं होया अपेदं अशेदं पवित्रं प्रमातं शेदं केंदे जेदे वेच शेदना वे शेखना किता जा सके अखांड हैं तुम तुम परचांड हैं अटोट हैं अकाट हैं तेनों कोई काटवाड नहीं सकदा प्रमातं केंदेने कुचल नवाला तुम सावनु कुचल सकदा हैं तेनों नहीं कोई शेद सकदा पर तूँ सारे आम विच शेद कर सकता हैं पाव के खंड-खंड कर सकता हैं सब नूँ तू सो महारा रिकें दे तूँ प्रमाथं पाव तूँ समराथ हैं जो चाहे तू दुनिया ते कर सकता है महादीन दीनं महानात नातं दीन दे बड़े अर्थने दीन लवज गरीब लई भी आउदा है जे फार्सी विच चले जाओ अर्बी विच फिर तर्म लई आउदा है जे मैं बाणी च पढ़ दे हो ना सूरा सो पहचा नहीं है जो लराए दीन का है हेते थे गुरू गरंसेव दी बाणी विच अर्बी दा लवज दीन परशियन यतना है भी अर्बी मुड़ दी पाशा है उदी अगे ती लालो फार्सी ते अगे गाँ उदे तो आजान दी है उर्दू मुड़ दा अर्बी है गुरू गोविन सिंग पाथशा कहिं देने महा दीन दीनं तू गरीबडे आंते दया करनवाणा आए तू दीना पाव विच रेंवाला आए निर्मान ता विच रेंवाला आए महा नाथ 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 दा मतलब है जो सारे आनू नाथ पाके रखे मालक सारे आनू पोन के दुनिया ते कहें दे कई मालक कई नाथ पर सारे आनू तून केल कसी होई है तेरे हुकमतों बार कोई नहीं है सारे आदानाथ ऐ परमातमा तूँ आप है अपने निर्कुन सरूप दी वडियाई गुरु गोबन सिंग पात्षा कर देने अदागं अदगं अलेखं अपेखं तेरे ते दाग कोई नहीं है अपने जीवन विच कई विकार ने कई साडे ते दाग वया कर देने जिड़ा परमातमा है न उदे ते दाग कोई नहीं है ओ सारे आदा नाथ है सारे आदा मालक का है दीना ते दया करनवाला है तुस्वी गुरू गरंस है विच्वी योदे बाबत को जैसे ही लवज पढ़ देयो दीन, दुख पंजन, दयाल प्रवनानक, दयालू है, गरीबानू मान बक्षन वाला है, सारे याँ जीवां दी और रख्या करन वाला है, महरर कहिंदे कलंक तो रहत है, अदगं, अदाग कहिंदे ने, जो बड़ा पाक दामन है, साफ सुतरा है, तुँ अदगं है, कहिंदे अलेखं अपेखं, बिना किसे पेखतों हैं, अलेखं तुँ लेखे विच नहीं अमगा, अनन्तं अनीलं अरूपं अदवेखं, एक कह अन्त दूसरा है अनन्त, जो पैदा वेगा उदा अन्त है, उ कहिंदे जाया ही नहीं, पैदा ही नहीं होया, उदा अन्त नहीं हो सकता है, जो बेअन्त है, उ फिर अनीलंग लबजो देली महाराज दोहराओं देने, कहिंदे गिनतियां विच ओ अउदा नहीं, जे पैदा नहीं होया, ते महाराज कहिंदे अरूपं अदा रूप भी कोई नहीं है, वशेश करके अदा कोई रूप नहीं, जे कोई आखे भी उदा ए रंग है, ओ रंग है, जा अरूपंग दा ए वी पाव ले आ जानदा है, भी उस दा रूप जदों सरगुन सरूप वे चांदा, इतना सुन्दर है, बियान नहीं कीता जा सकता, सो गुरु गोवन सिंग पाश्या कहीं दे, अदवैखं किसे ना इर्खा नहीं करदा, किसे ना वैर नहीं करदा होदा, सुबा मुद कदीमी ऐसा है, महा तेज तेजं महा जवाल जवालं, तेज कहीं देने, अपन कहा देने ने बंदा बड़ा तेज है, चला का, ओदे वर्गी सुर्ती नहीं किसे दी, तेज तो पाव चमक भी है, परकाश भी है, तेज तो पाव बाहू बल भी है, केंदे ओदे वर्गा परकाश के सेदा नहीं ओदे वर्गा बाल के सेदे विच नहीं ओदे वर्गी सुर्त के सेदे पास चलाकी के सेदे पास नहीं है महा जवाल जवालंग जवाला अगनू केंदे ने आतिशनू अगदा सेख बढ़ा है बारी तोरते बड़ा कुझे साड़ सक दी है पर मानता ही पहुँच नहीं है कालपुर्ख ऐसी परचांट जवाला है नाम जपें ते तेरे पापानों मी साड़ देंदा है उदी मानता ही मी पहुँच है और जड़ी जवाला है उसनों मी सेख देन वाला रोशनी देन वाला चमक देन वाला परचांट करन वाला पर मातमाईय उस दी ही जोत है सो महारा रिकेंदे महा जवाल जवालं अगे केंदेने महा मंतर मंतरं महा काल कालं उन्हें इस गल दा ख्याल रख्यो भी मंतर की उन्दा पहला अर्थ ते अभी गुबत गल करनी किसे न, दूसरे नूँ पता ना चले, सला मश्वरा करना, जेहुन तंतर विद्या चाजों न, जेड़े आजकल टूने टपे वड़े कर देने, उथे अभी किसे खास मंतर दा जाब करना, सिधी प्रापत करन दे ले, किसे खास मंतर नूँ वारवार पढ़ना दहरोणा, कोई सिधी वसी कार करन दे ले, सो महाराज दीन दुनिया दे मालक कहिंदे ने, गुरू गरंग सहवनों पुछिये भी ये तंतर मंतरां विच पहना चाहिए दा के नहीं कहिंदे नहीं, तंत, मंत, पाखांड ना जाना, ये पाखांड है कहिंदे दे तो दूर रहो, हुन इथे जड़ा लवज है, इथे मंतर की है, गुर्मत विच मंतर किस नूँ के आए, पग दी दे मार्ग ते मंतर के आए, अकाल पुर्ख दे नाम नूँ, उदा अबियास करना, ते साड़ा महा मंतर की है, महा मंतर नानक कथ है हर के गुण गाई, गुरु पाथशा कहिंदे महा मंतर है परमातमां दे, गुण गुणें ते मिलेगा की केंदे सुनत जपत हर नाम जासतां की दूर बलाई सब बलावां दूर जानगी यां तन दे रोग मान दे सोग मिठ जावन गे जेडा बाणी नूँ पड़ेगा सो महा मंतरा दा मंतर बाणी है काल पुर्ख दा नाम है गुरु गोबन सिंग केंदे सब मंतरा तो तूँ ऐ अकाल पुर्ख वड़ा है महा काल कालं लोका ने अपो अपने रहबरा देवतियानों महा काल समझ लिया कोई शिव जी नूँ कह रहा है अपो अपने इस्ट नूँ काल तो महान कह रहे ने गुरु गोबन सिंग केंदे नहीं काल तो उते कोई नहीं है क्योंके जेडा भी आया है चाहे ओ महापुर शैजा साकत है उसनू काल ने दुनिया तो ले जाना है काल दा भी काल असल महा काल काउन है केंदे ओ कदे मर्दा नहीं है वो सदीवी है जिनु गुरू गुरंग सहीव केंदे ने अकाल मूरतवर पाया अब नासी नाकदे मरेना जाया अकाल पुर्ख सदीवी रेन वाड़ा आए अच्छा हुन अगे एक लवजा पंजाब सहीव इच पढ़ दें नमो कले करता नमो सांत रूपे जेते शांत चे तुसनू विखना आए ते उदे सर्गुन सुरूप गुर्णानक सहय वेखो किनने ठंडेने गुरू अरजन सहय तती तवी थंडेने फूकीरावल वेखो ठंडेने जे उदा बीर रसी रूप वेखना आए गुरू हारगोबिंदु सहभ वेखो गुरु गोबन सिंग महारार बेखो ते जाँ जिनने मी दीन दी खातर मैदाने जंग विट सूर में जूज देने सुआस ते बक्षे हो दे ही लें देने हुने थे प्रेम रसी बात तों बात कलगी तर महारार बीर रसी गल कर देने जदों सूर बीरा विच रहबरा विच पैगंबरा विच जंग जू सूर में विच वर्ती दाए जदों उस दा रूप काल वरगा बनदाए ते कैसा हो जापदाए ये साड़े अंदर बीरता पैदा करन लई चाहे व अंदर साड़े वैरी ने काम करोध लो वो हंकार ते चाहे बार कोई दीन दे तरम दे वैरी ने किमें डटके जूजनाए महारार पादशा और रूप बियान कर देने सो एथे दीन दुनिया दे मालक का खन लगे करं बाम चापयं किर पानं करा लं करं के आए हाथनू ते एथे जेड़ा लब्ज वरते आए बाम बाम कहीं दे ने खबे आथनू कहीं दे खबे आथविच ओदे किरपान है दीन दुनिया दे मालक दे हाथविच किरपान है नाल पाथशा आखन लगे करालं है बड़ी पे अंकर ते करपान दे नाल नाल उतनो खनूमी तार के बैठा आए चापयं कहीं देने वाँ सदा जेडा तनो खुंदा आए हुन दुआ हथां विचो दे शश्तर अस्तर ने सूर्मया दे इसे तरहीं होया करदाना मैदाने जंग विच पार्तवर्ष गुलाम सी कलगीतर महाराय समझा रहे सान भी देखो अईदादा रूपतार ना पवेगा जे मुगलां तो निजात चउंदे योते वो कैसा रूप है करंग बाम चापयं किरपानं करालं प्यांकर जी किरपान ते तनुख दे नाल नाल तीरां दा पथा परके उने टंगे आए मोडे दे नाल बास दा तनुख है उदे कोल कैसा रूप है कहिं दे महा तेज तेजं भी राज्य भी सालं महा तेज सूर्ज वाल ते दो चार सेकंड वेक सकदे यां कहिंदे उदा तेज ऐसा है उदे वाल वेखिया नहीं जानदा तिखा फारसी दा लफज है तिखा बी राज्य बी सालंग बी साल कहिंदे ने जेड़ा बड़ा वड़ा हुए शक्ति नाल जेडा पर पूर होए सो गुरु गोवन सिंग पात्षा कहिंदे ने ओ बिराज रहा है ऐसे वस्तर अश्तर अपने ते उसने तारे होए ने शस्तरा दे सह तो लैस है और ओधी सोबा देखे आं बन दी है कहिंदे नदर होदे ते बहुता समा टिक नहीं सक दी होदा तेज परता पैसा है महाँ दाड दाडं सो सोहं अपारं वैसे दाड अवडे दादलाई भी होदा ने चबाउन वाले ने यथे दाड तों पाव है किड़ा भी कोई सक्त के उना होवे अकाल पुर खगे टिक नहीं सक दाओ चबा के सोट दवेगा जमें जाड खाने नूँ चबा के सोट दी है परमातमा दे अगे कोई सूरबीर टिक नहीं सक दाओ दे नाल कोई टिक जावे ए हो नहीं सक दा ये रूप ब्यान कीता है उसुदा ते अगे केंदे सो सोहं अपारंग सोहं केंदे ने सुन्दर नूँ शोब नीक नूँ अपारंग एड़ा के सुन्दर है जदों ओदे दिदारे सातपुर्शान हों देने केंदे ओदी सोबा बियान नहीं हो सक दी पारावारतों रहत है गुरु नानक सहीव नूँ मी सिखां पुछे आड़ी तो आड़े निर्गुन सुरूप प्रमातमा जए उना दे दर्शन करने हों ते कैसे ने केंदे ने तेरे बंके लोयन गुरु गरंशेव की केंदे ने किनी सोबा है तेरे बंके लोयन दंत रिसाला सोने नाक जेन लमडे बाला लमेक एसने सुन्दर नैनने रसदायक मोतिया वरगे दंदने सो ए उदा बड़ा सुन्दर सुरूप गुरु नानक सहिव ने सिखां सेव कांदे सामने जाहर कीता है इसे तरह पात्षा गुरु गोबन सिंग उदा सूर बई जेड़ा पाक है उजागर कर देने जिनाए चर्बियं जीव जग्यं हजारं चर्बिय वाले जीव पाव मिज वाले जीव बदननू के आए कहिंदे जिन्नेवी दुनिया दे उते जीव ने चर्बिय नू तारने वाले ने जग्यं हजारं जो हजारां दी गिनती विच ने दुनिया दे अंदर इना सारे नालों ओ तेज परताप वाला है महा अजमती है सारे ओदे हुकम दे विच चल देने जेड़ा हर चर्बिय वाले जीव नू जाड तले चबाके खत्म कर सकदा है ऐसी युदी ताकत है धमादम दोरू सिता सेत शतरं उन दोरू जेड़ा है यह जंगी साज है जो मैदाने जंग विच वजाया जान्दा है सिता सेत शत्रंग जदो मैदाने जंग विच वो सूर मिया दे विच अपनी बरकत परके बल देखके उतारदा है उते डौरू उते नगारे फिर वज़ देने सिता सेत शत्रंग सूर बीरां दे उते सिता सेत चिटे काले रांग दे शत्र चूल देने राजयां दे उत्र जायों कहलो परमातमा शत्र तारी है शत्रां दा मालक है सूर बीरां दा सूर बीर है सारी दुनिया वेच जांग दे नगारे ओदे खड़क दे ने पावो सुनूं कोई जितन वाला नहीं है हाहा हू हासंग चा महां चाम अतरंग और कहिंदे जदों परले लेके यह उदा है ना ऐसा रूप तार लवे यो दुनिया चाहा कार माच जानती है महाराय गुर्णानक सभी ने कहा सी ना एती मार पई कर लाने तैंकी दर्द ना आया फिर जदों मार मच उदा है ऐसी मार मच उदा है बड़े बड़े रहबर भी कह उठ देने भी तहिनूं दर्द क्यों नहीं है उदा सो दा महा परले वाला जेडा रूप है वो ऐसा है दीन दुनिया दे माल केंदे चमां चम अत्रंग पात्षया अखन लगे चमां तो पावे चमक अत्रंग केंदे ने 16 अनूं मैदाने जग वे च सूर्मया दे 16 अधी चमक वेख़या बन दी है अकाल पुर्क दे शाष्टरादी चमक वेखियां बन दी है कलगी तर दे जंगावल चातमारो चौदावल चमक वेखियां बन दी है ये सरकारा नू पता है भी जबजी सहेव दा खत्रा नहीं जाब सहेव दा खत्रा है जबजी सहेव प्रेम स्काउं दी है गुरू गरंसे प्रेम सकंदे ने दसम बाणी शेश्टर चकोना सकंदी ए सो तांच साधे पसवे नू दूर करना चांदे ने क्योंकि हर एक अलफाज विच अग पर ये कलगीतर पाथशा ने एमें थोड़ा अड़सो सत्सो साल दी गुलामी गुलाम लोक संजेडे कलगीतर दे कना विच बोल पैते शेश्टर चुक के मुगलिया सल्तन दाउना सुफाया कर देता सी उदे बोली ऐसे ने पाथशा अगे आखन लगे शेश्टर चम करे ने सूर बीरा दे अकाल पुर्ख दे हाथ दे विच महा कोर सब्दंग बजे संख ऐसंग जदों जांग शुरू उन्दा है ना कोर कहीं देने प्यंक करता नल बड़ी उच्ची जदों गर्ज चाल दी है कादी गर्ज है बजे संख ऐसंग जदों जांग शुरू उन्दा संख पूरिया जांदा ना बड़े बड़े नगारे वाजदे ने अजवी गुरू करामिच जदों जांगी नारा अपना लोने हैं बोले सो नहाल ते उस नारे दे नाल जांग दा परतीक नगारा खड़कदा है भी खालसा जित्थे शांत मही है उत्थे सूर्मता इनू पुलेया नहीं है सो गुरू गोवन सिंग पाथशा गे जांग नू अगे वदां दे होई होर बयान बाजी कर देने कहने एतना संख वजे प्रले काल के काल की जवाल जैसंग प्रले काल परले दा समा जदों जगत नू अपने परमातमा लीन कर लेंदा है दुनिया दा कातमा कर दिन दा है उप बहुता टेम नहीं लौँदा गुरू गरंशाब कहने ओपत परलो खिन मह करता एक रंचक मातर आख़ चमकन दे समय विच वी चावे ते तारे तोड़ दन्दाए दुनिया गर्क कर सकदाए कई दे इद्दा नगारे ते संख मैदाने जांगे चवाज़ दे जिदा महा परले ओन लगी है जिदा दुनिया गर्क जावेगी दुनिया दा विनाश हो जावेगा प्रलाय काल के काल की जवाल जैसंग जवाल अगनू के देने जिमें परले काल दे शमय अग मच दिया यो मैदाने जंग विच नगारे पई वज़ देने लहुदियां लाटा उठ दियांने पिछकारियां चल दियांने कलगीतर अगे फुर्मान कर देने अर सावल शंद कणं कंट बाजंग तोनं मेग लाजंग कंट जदो मैदाने जंग वे चुत्तर दिंगाने न दो फवजां ते बड़े कंकोर कंटे वाजदेने पाव के दोए बने ओ नगारे वाजदेने बोईदल बंदा दे नगारे सुनके डिग पइंदा जमीन ते जांग ते ओ की लड़ेगा तोनं मेग लाजंग कंटे बदल गर्जदा ए दुनियानू सुनदा ए पर जदो मैदाने जंग वेच सूर में आदे नगारे खड़क देने ते बदल भी लजजा जानदा ए शर्मिंदा ओ जानदा भी ये ते मेरे नालों वद के गर्ज कर देने पयो साद एवं हड़े ओ नीर तेवं साद जे फारसी चलाओ ते सौनू कहिं देने वैसे शब्दनू अवाज नू कहिं देने कहीं दे एदा दा साद वज्जया एदा दी आवाज उठी मैदाने जंग चूँ अखन लगे पादशा हड़यो नीर तेवं हड़यो कहीं दे ने हड़ दे पाणी नू जे में तो सामी यूँ दी है ना जे में समुंदर दिया लेरा उचल दिया ने तो सामी दा खड़ा काउं दा यू मैदाने जंग दे वेच नगारेया दिया शूर मया दिया आवाजा उठ दिया ने अगे पादशा दीन दुनिया दे मालक कहीं देने को रंग कुंग रेयं तूनंग नेवरेयं कुरं की देने गुर्ज नू आवाज नू वडेयाई नू सूर बीरादिया किलकारिया नू जो अवाज उठ दी है मैदाने जंग देवेच महाराज दीन दुनिया दे मालक कैं दे को रंग की वाज उते यू दी ये तूनंग नेवरेयं नेवरें पावे चांजर चांजरा वर गे उथे शनकारे पई देने महानाद नादं सुरंग निर्भी खादं बड़े उचे शब्द होए सुरंग निर्भी खादं सुरंग विवेखो एक तोन लवज ली वाज लवज ली किने लवज पाशाने वर्त दे सुर लवज वर्तिया तुन लवज वर्तिया नाद लवज वर्तिया इस सब नगारें दे बावत पाथशा उस जंग जू मैदान बारे बियान बाजी कर रहे ने कहिंदे ऐसी आवाज उठ रही है सुरंग निर्भी खादंग ओ जेड़ा परमातमा है ना जेड़ा निर्भी खाद और चगड़यां विच पइदा नई मैदाने जंग विच उसने डाया हुआ है सुरंग नो मैदाने जंग दे विच लड़ाया हुआ है आप कलेश तों ओ मुकत है दुनिया नो आपस दे विच लड़ा रहा है वो जो चाहे कर सकता है उन्हों कोई पुछन वाला है नहीं ना रोक टोक सकता है उसनों खैर अगे बादशा कलगी तर पुर्जोर कल्म नाल फिर लिख देने अखन लगे सेरंग माल राजंग लखे रुदर लाजंग केंदे शिवजी दी माला वड़ी सोनी है ये हिंदू वीर कहीं देने कल्गी तर पात्शा कहीं देने सेरंग माल राजंग जो काल दा भी काल है दुनिया दा मालक है अकाल पुर्ख ओदे जेडी सेर्टे माला सोबा दिन्दी है ना ओ सब देवी देवते जदों उसनों वेख देने लखे रुदर लाजंग शर्मा जांदेने शिवजी वरगे महापुर्श वीवी परमात्मा दा जास ओधी वड़ियाई योदा रूप रंग ऐसा है दीन दुनिया दे मालक गुरु गरंस है विच भी कहीं देने कंचन काया सोईने की टाला, सोवन टाला, क्रिसन माला जपो तुसी सहेलियो तेरे बंकेलो यण दंतर साला ओही शब्द है केंदे बड़ा सोणा है, बड़े सुंदर दांदने, बड़ा सुंदर रूप है ते माला भी उसने पाई होई है, ते शरीरो दा सोने वरगा पे आजा अपदा है कदे बाणी नू तुसी ते आनल पड़े हो ये थे क्रिसन तो पाव है, दुनिया दी उत्पती करनवाला दुनिया नू पैदा करनवाला काल पुर्खे गुरू ग्रण सैव दे बोलने हुन महारा रिकेंदे बड़े बड़े देवते लजा जान दे ने उस दे रूपनू वेख के वो अंतन नहीं पा सके, कारण है देखो, ब्रह्मा बिसन रुदर्तिस की सेवा गुरू ग्रण सैव केंदे ब्रह्मा दी विशनू दी सारे देवते राबदी सेवा विच ने अंतना पावै अलख अपेवा अंतना योदा कोई वी पा सकदा ऐसा सुन्दर रूप है सुबै चार चित्रंग परमंग पवित्रंग महाराज आखन लगए सुबै तो पावै सुबा चार दा मतलब है सुन्दर चित्रंग तो पावै काल पुर्ख वेखन नूओ दी मूरत बड़ी सुन्दर है जदों सरगुण रूपतार दाए परमंग पवित्रंग सवनों पवित्र है कोई कमी नहीं हो दे जीवन मिच कोई दाग नहीं हो दे जीवन मिच महा गर्ज गर्जंग सोनें दूत लर्जंग जदों गर्जदा है जदों काल गर्जदाए जदों परले अँदी ये दुनिया दा खातमा होन लगदाए ते महारा रिकेंदे सोनाएं दूत लर्जंग फार्शी दा लर्ज़ः शबदाए ते लर्ज़ः तो पाव उनदाए कंबना लर्ज़ः दा दुज़ः पावे टबकना पाव मैदाने जांगे जेते सूर में गर्ज़ः ते लहू टबकदाए अकाल पुर्ख गर्ज़ः दों परले अँदी ये दुनिया दा लहू डुलदाए महारा रिकेंदे जदों लर्ज़ः ते वड़े वड़े जामते दैंतवी ओदी गर्ज़ः नू सुनके आखन लगे काम बुठ देने डर जान देने ऐसी गर्ज़ः उसा काल पुर्ख दी सरवंग सरोन सोहं महामान मोहं सरवंग लहू नू के आजानदाए सरोन मी लहू लई आउनदाए सरवंग दा दूज़ा पक है टबकना डुलना सोहंग दा मतलब है शोबा हुन मैदाने जंग विच लहू टबकरिया उनदाए केंदे सूर बीरा लई ते ए बड़ा सुंदर है बुझदिला लई एक नौना जया जापदाए बुझदिल कामदे ने इस दूज़ नौवे के सूर बीर होर जोश दे विच लई ने पर दीन दुनिया दे मालक केंदे ओदी ताकत ऐसी है दूट लर्ज जान देने ओद्रेश वे के बंदा ते की दूट काम जान देने जदों कालपुर्ख महां पर ले ले होंदा आए तर्म राय के दूट न जो है ते जेदे वाल कालपुर्ख होए गुरू गरन सहीब केंदे दूट डर दे नेड़े ही नहीं होंदे सो उस मैदाने जंग दे विच दीन दुनिया दे मालक केंदे ने लहू टब करिया है अगे पात्षा अखन लगे महा मान मोहं जडे बड़े बड़े सूर में ने न ओवी अकाल पुर्ख दी ताकत बाबत जदों देख देने ते मोय जान देने ओधी ताकत ऐसी है अगे पात्षा फुर्मान कर देने पुझंग प्रियात शंद सिर्जे सेत जंग जेर जंग उतबुझेंग दुनिया दी रचना ते हुना गे एक उना दरेशे दिखा देता भी दुनिया नूँ ख़त्म के में करदा है महा पर ले के में लें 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 दुनिया दी रचना ते फिर रहुदे ने कहिंदे उसने सिर्जे ने कौन कौन सेत जंग सेत जंग कहिंदे ने मुड़के चो पैदा हुन वाले आनू अगे जेर जंग जेर चो पैदा हुन वाले चिली चल पेटे हुए इंसान पशू ते सेतज केड़े हुंदेने पसीने चो पैदा होए जुँआ आदक होर जीव जन्तू चार तरा नल प्रमातमादी रचना आएं गुरुगू गरंत सह पाश्या भी कहिंदेने अंडज जेरज उतपज सेतज तेरे कीते जन्ता एही बोल पाशा कलगीतर बोल देने कहिंदे सिर्ज सेत जंग जेर जंग उतबुज पुज पुजा तर तीचो उतपनोन वाले रोखादक जेडेने तीजी रचना एह उगई चौथिया रचे अंडज जंग जुँआ अंड़यां चो पैदान वाले जीव चार तरादी रचना मुड़के आदक चो जेर चो तरतीदी हेक चो वनस्पती अते आंड़यां चो रचे अंडज जंग खंड ब्रहमांड एवं उदे हुकम वेची खंड ब्रहमांडो रचे जान देने अगे दीन दुनिया दे मालक ये बचन कहीं देने दिसा बिद सायं जमी आसमानं चार दिशा ने ना वेस्ट इस्ट साउथ नौर्थ पूर पच्छन उत्तर दश्ण ते चारे ना दे कोने लालो कोन्या नौ वे दिशा कैदन देने एक जमीन ते की समान दास दिशा बन जान दियाने सब जमी आसमान उसदेई रचे हुएने चतुर बेद कथियं कूरानं पूरानं हिंदू वीर केंदेने ब्रहमा जी ने चार वेद उचारे ने गुरु गोवन सिंग पाश्या केंदे अकाल पुर्ख दे हुकम वे ची उचारे ने जिवे आप केंदे ना जो निज परा मो सो कहा सो कहे हो जग माहे जिवे गुर्णानक सेव केंदे जैसी मैं आवा है खस्म की बाणी गहिए काल पुर्ख किर्पा करे ते फिरी तारमक पुस्थ का होंद वे चांदिया ने जहां गुरु की काल पुर्ख की बानी परगट हुं दी है चारे वेद ब्रम्य को दी exclusively को दी HE पढ़़ पढ़ करे वेचारी गुरु गरंसे क्यातव है वी एही केंदेने ये सब कुरान पुरान वेद ये जितने भी अलफाज ने राबदी किरपा है ते गलुए चुम फोट देने परगट हुंदेने रचना हुंदी आ है महारा अगे आखन लगे रचे रायन देवसंध पे सूर चंदरं रैन ते रात भी उसदे थापे हुए ने सूर्ज ते चांद भी उसदे ही थापे हुए ने जिसकी स्रिष्ट सो करने हार जेदी स्रिष्टी है उसने आप रची है वेस मूर्ती दा चितरकार है परमातमा ऐस धुनिया दा थटे दैवदानो रचे बीर ब्रिंदंग फुन परमातमा ने दो तरह दी स्रिष्टी बनाई जे में ग्यान अग्यान अंधेरा रऊशनी दिन रात एदा ही कुछ देवते ने कुछ देयत ने कुछ चंगे कर्म करनो वाले ने कुछ मंदे ठटे दा मतलब है रचनाम दैवदा मतलब है देवते आदे ने ठटे दैवदानो रचे बीर ब्रिंदंग ते जिनने में सूर बीर वड्डे वड्डे ने ओवी उस देई पैदा कीते हो ये ने कोई ना चो सूरमा हैं कोई बुजदल है साब हो दी अपनी बनाई खेड है अखीर इककर ना टाकत दसी है कालपुर्धी कलमधी वी पामें तुँ देवताएं देंताएं संताएं साकताएं अवतार हैं गुरू पीर हैं ठीक है दन्यावी लोकाँ नोवतारी पृसमाः पृसोना दी महाँनता है टाकताउ उन्दियां अवताराँ तेको लग पर अकाल पुर्ख सब तों बलवान हैinkल गी तरकेंदे करी लोहो कलमंग लिखे ओलेख मातं सब जेर कीने बली काल हाथं लेख न मिटेई हे सखी जो लिखिया करतार गुरू गरंसे भी केंदेने कल की तरकेंदे लोहे दी कलम है अकाल पुर्ख दी जिनने सा लिख देते ने चाहे तू संताइं साकताइं एक स्वास तेरा वद नहीं आवेगा उदी लोहे दी कलम है अदने आवी कलमा ते पल्ट जांदिया न फैसले बदल जांदे ने माया नाल ताकत नाल रातम का अगे रबदी कलम लोहे दी है जदों पत्थर ते फिर जांदी है फिर मिट दी नहीं महारा रहे कहीं देने मथे ते लेख लिखे हो ये ने उस दे की लेख है सबै जेर कीने बली काल हाथं जेर फारसी दा लवज है आधीन प्राजित ये लिखे आओ या है बत्थे थे भी तूँ चाहे दुनिया जेत लवे अकाल पुर्खने उदे कले काल ने तैनू टाई लेना है तूँ उसनू जेत नहीं सकेंगा ये लिखे आया ये सब दे मत्थे ते और अगे होरुदार ना देने वड़ेया दिया बाता पाउंदे बली काल दे हत्थों केडे केडे दुनिया तो गए ने दन्यावी बंदे ते छटो वड़ेया दी गल करन लगे ने कहिंदे कई मेट डारे उसारे बनाए कहिंदे किनेक बनाए ने मिटाए ने फिर उसारे ने बनाए ने उपारे गडे फिर मेटे उपाए जो में बच्चा समुंदर दे कंडे रेथ चमेल बनाओ दा फिर टाद दा फिर बनाओ दा कहिंदे दन्या दी रचना करदा बनाओ दा टाद दा उत्पुत परलो सब दे हो आ गुरु गरांज साहिब कहिंदे एक कुकम दे नाल पैदा करदा एक कुकम दे नाल नाश करदंदा हुने ताकते नी उदे विचकित हों है कलगी तर कहिंदे क्रिया काल जूकी किनूना पशानी करणी क्रिया कौतक ये आजता कोई समझ नहीं सके आभी एनी ताकतों दे पास किमें है बस यहों समझ लो एक कलम करोडां ते चाल चुकी है करोडां ते चलनी है ये दी किसे नू समझ नहीं पई दी हुन होर वड़े महा पुर्शादी गल कर देने आखन लगे किते क्रिसन से कीट कोटे बनाए किते राम से मेट डारे उपाए जिड़े मेरे वीर केंदे ना दसंबाणी ब्रामन नाल जोड़ दी है देवतेया नाल जोड़ दी है संगतावी सुचेत होन उन्हान पोचलिया करो भी एक एड़े ब्रामन ने लिखे आए जा पोचलो मंदर जाके भी कोई लिख सागदा है पदा की केंदे कलगीतर केंदे देख सनातन मत दे दो वड़े महाँ पुर्ष शिरी राम चंदर जी शिरी कृषन जी इते लब्स वर्तिया है किते कृषन से कीट कोटे बनाए इते कीड तो पावे निमाना कीड दा मतलब कठोर चित भी इन्दा है केंदे दुनियाली रह परादी ताकतो वेगी कठोर उनगे शक्ती वाले पर अकालपुर्ख अगे केंदे ए रंचक मातर ने अकालपुर्ख दे अगे निर्मान ने ओदे नालों वड़ा कोई दुनिया ते पैदा नहीं होया ए संस्क्रिदा बोल है किते राम से मेट डारे उपाए शिरी राम चंदर जी वरगे वी कई महां पुर्ष दुनिया ते कले मिटा दे गए कई दुनिया ते ऐसे साथ पुर्ष ऑंदे ने जांदे ने एक कवी लिखदा है अमीर मिनाई केंदा हुए नाम वर बे निशां कैसे कैसे जमी खा गई आसमा कैसे कैसे बड़े नामवार हो ये ने पता ही नी लगदा मिटीज ने असमान ते चले गए ने इते ना महां पुर्ष रहिंदा है ना साकत रहिंदा है राम गयो रावन गयो जांको बहु परवार कहो नानक थिरकश नहीं सुपने जेओ संसार सारी दसम पाथशा दी बाणी गुरू गरंसेव दी शतर शाया विच गुरू गरंसेव वाली विचार तारानू अगे वदों दी है अगे महाराज पाथशा फिर फुर्मान कर देने होने इसलाम जगदी गल कर देने महाराज अखन लगे महादीन केते प्रथी माज हुए सा मैं अपनी अपनी अंत मुए इसलाम जगत विछ सवा लख दे करीब पैगंबर है सब तो महान उना ने शिरी महामद जी नू मने आए हुना महादीन वटा दीन चलाउन वाले महामद जी केंदे ऐसे महापुर्ष हजरत महामद जी वरगे आए प्रिथूी ते पैदा होए समय अपनी अपनी अंत मुए जो आया सो चल सी सब कोई आई वारी है ओवी अपने समय दे नल चले गए ओवी अपनी उमरतों बाद अकाल पुर्ख दे बचन सुना के लोकानू चले गए सो अगे महारा जी कहीं देने जिते आउलिया अंबिया होए बीते ते ओ काल जीता ना ते काल जीते आउलिया ए अरभी दा लवज है वली लई अंबिया लई ए बावचन नभी दा बावचन है अंबिया नभी नू आउलिया भी कह देने स्वामी, मालक, सेरदा, साइ, अलिया दा पाव है, जो मालक है, दीन दा तरमदा अंबिया दा पाव है, रल्दा मिल्दा, जो नभी है, खबर देन वाला मसैंजर आफ लॉर्ड, रबवलों सुने आ लेके आउन वाला महरार कलगी तर पाथशा दीन, दुनिया दे मालक कहीं देने, जिते अलिया अंबिया होए बीते जन्ने में आए बीत गए, दुनिया तो ओ चले गए ने, अगे पाथशा कलगी तर फुर्मान कर देने तिते ओ काल जीता ना ते काल जीते उन्हा सार्यानू काल ने जित लिया पर ओ काल नू जित नहीं सके मौत नू कोई जित नहीं सके आ फिर अगे कहें दे ने जिते राम से क्रिशन होए बिसन आए तिते ओ काल खापयो ना ते काल काए ये अपन सारे नुँ पता गुरू गरंसेव जी भी कहीं देने विशनु दे अवतार सन शरी रामचंदर ते सरी कृषन जी बाणी की कहीं दी ये गुरू गरंसेव मारा दी कोट विशन की ने अवतार करोड़ा अवतारों देने कोट महेस उपाए खपाए हुन महाराज पादशाय थे कहिंदे ने रामचंदर जी वरगे महापुर्ष क्रिशन पगवान वरगे जेडे महापुर्ष ने जो बिशंदे वतार ने कहिंदे तते ओ काल खापे ओ ना ते काल काए काल ने अखीर उनना दीवी उमर पूरी होनतों बाद उननों लियाना कीता है पर लोक ले गया ओ काल नू नहीं का सके पर काल ने हर एक नू काया है काल ने हर एक नू जिते आविया है अगे देवतेयां चो महादेवदी गल कर देने जिते इंदर से चंदर से होत आए ते ओ काल खापा ना ते काल काये जो महान देव समझया गया है उदे वर्गे देव तेवी दुनिया ते पैदा होए चांद भी थापे आ गया आड़े तारे टोटदे ने साइंटिस्ट ते कहें देने चांद नालों तर तीनों वडाकार है पर राब देले इतो शने तोड़ के सोट दन्दा है तिते ओ काल खापा ना ते काल काए बड़े इंदर आए बड़े चंदर आए सब मिठ गए दुनिया तोँ जते अवलिया अंबिया गउस होए है सब आ काल के अंत दाडा तले है जिनने मी अगां अवलिये अंबिये महापुर्ष रहबर अवतार आउन गे गउस कैंदे ने फर्यार सुनन वाले नू जितने भी दुनिया ते अउन गे न महापुर्ष रहबर साबाय काल के अंत दाडा तले है दीन दुनिया दे मालक आखन लगे सारे ही अखीर नू काल दिया दाडा थले चबे जाने ने अकाल नालों वड़ा कोई दुनिया ते ना होया है ना पात्षा कैंदे ने हो सकदा है अगे अखन लगे जिते मान धाताद राजा सुहाए सबै बांद कैकाल जेले चलाए सब मिटेगा बाने कैंदिया निस बासुर नखे अतर बिनासी राव ससीर बेनादा सूर्ज चांद तर्थी सब मिटेगा सब रहबर भी मिटे जान देने हुन दीन दुनिया दे मालक कैंदे मान धाता राजा ये बड़ा बड़ा राजा होया है इक वांशी ये राजा होया है ये वनाशूदा पुतर सी इदा लम्मा इतिहास है पर बड़ा महान राजा समझे आगया कैंदे होवेगा कोई राजा दुनिया ते होवेगी योदी जैजैकार पर सचाई ये है गुरू गरंसे भी कैंदे ने मान धाता गुन रवै जेन चक्रवै कहायो भी रब दे गुन गुंदा आए अकाल दे गुन गुंदा आए अकाल ने उसनों मी अखीर कहिँ देने ओदे वर्गे होर राजां दे सुमेत जित्ते आए सब ऐ बांद काय काल जेले चलाए जेले तो पावे दीन कर लेना काल ने सारे राजयानों मी अदीन रखे आए राजा परजा समकर मारा ऐसो काल बड़ानी रे गुरू गरंसेव गेंदे राजे परजा सब नू ले जानदा आए जिननामता को उचारों उभारे बिना सामता की लखे कोट मारे केंदे जिनना दा नाम उचारे आए ओ मिट गए होर वी जिनना बाबत जिकर नहीं कीता ओ वी दुनिया तो मिटा दते गए फुन एक पाख लेंदे ने दा दूसरा आरत केंदे जे कोई चौदा आए ना कोई सावाद जावे एक कोई नाम है ओ अकाल पुर्खदा जे ओदा तरला लओ ते पावे तो आनू उमर बख्षदवे क्योंके काल दे उते अकाल बैठा है होर काल तो उते कोई नहीं है ओ पावे तो अड़ा तरला सुनके गुरू गरंसेव केंदे ना प्राभ पावे बिन सास ते राखे नहीं ते होर कोई रहबर वली पीर रखन वाला नहीं महाराज केंदे काल सबनू दाड़ा तले चबाके महाराज केंदे ने सुट दंदाए केंदे बिना साम तांकी लखे कोट मारे ओधी शाम पाव ओधी शर्न तों बिना बचया नहीं जा सकदा ओधी पना तो बिना लखे कोट मारे कुरोडा ही उस अकाल पुर्खने मिटा दतेने कलोडा नू मिटा दवेगा अगे पाशा गेंदे रसावल शंद तो है परसाद चो मक्का है किरपानं अपूतंग पैयानं चो मक्के हुन फेर बीर सी रूप काल पुर्खदा चितर देने के में सूर बीरानू ताकत दिन्दा है जंग जू सीन उनना चितर आ है कहिंदे ओधे हाथ विच किरपादा कर किरपान तलवार चम करई है अपूतंग पैयानं पैयान कहीं देने प्यांकर हुन ओ पैय देन वाला उथे जापदा है सूर में आथ तलवार वे ते ओ पैय देन वाले जापदेने तुनंग नेवरानं तुनंग अवाज नू कहीं देने नेवरान चांजरा दीवार केंदे शन शन चांजरा वंगू तलवारा ते तलवार खड़क दिया है कुरंग कुंगरडायं कुंगरुआ दीवाज वंगू टाला ते टाला खड़क दियाने चतर बाहा चारंग ने जूतंग सुधारंग जदों दो सूर में पिढ़ देने चत्र चार बावा बन जान दियाने बढ़ यां सुन्दर जाप दियाने वह बाहा जिना चबाला है ने जूटं सुधारं ने जूट केंदेने ने दा मतलब है चंगी तरा जोट दा मतलब है ढटे हुए ने जोटदा मतलब जूड़ा भी है सूर बीरा ने क्योंके सब के साथ है रियुन देसान हिंदू, सिख, मुसलमान, सब देवी, देवते, सब दैयंत, सब क्योंके परमातमानली केसवा लवज बरते आए सब एक दुझे दे नाल पाशा कहीं दे जुटे होएने, सुधारंग तो पावै चंगी तरा, सुधार के जंग लड़ देने गदा पास सोहं, जमं मान मोहं किसे दे कुल गदा है, किसे दे कुल गर्ज है महाराज पाथशा कहीं देने सोबा दिन दिये, जमं मान मोहं जाम तो मतलब जार्म राजा मान कहीं देने फकर नू जाम राजावी अपना मान शड़ दन्दाए उनना सूर बीरा दे हाथ वे चफड़े शष्टर वेख करके सो ऐसी उनना दी ताकत कलगी तर ने बियान कीती है दास इथे ही विचारनू संकोचदा है वाहगुर जी का खालसा वाहगुर जी की फते